गुद मॉर्निंग स्टुडेंट्स, वेलकम टू श्रीबियल मेमरेल अकडेमी ओनलाइन क्लासेज, ओनलाइन क्लासेज में बच्चों आज आपता स्वागत है, आप लोग ठीक होंगे, स्वस्त होंगे और अच्छे से होंगी पढ़ाई भी करते ना आप लोग, टेली पढ़ाई भी करनी आपको, ऑनलाइन क्लासेज में ये आपको वीडियो बजे जा रहे आप लोगों को कॉपीज में वर्क करना है और उसी वर्क को आपको लर्न भी करना है पिछले क्लास में मैंने आपको my body यानि मेरे शरी के अंगों के बारे में parts of the body के बारे में बताये था तो उसमें आदे ही बताये थे कुछ parts of the body बताये थे आज मैं उसके आगे क्या आपको बताऊंगी तो देखो इधर आप लो H, A and D Hand, Hand means Heart Hand means Heart अपने body में hands होते हैं न हैंड को क्या बोलते हैं हाथ H Sorry Hand तो बता दिया फिल fingers F, I, N, G, E, R, S fingers fingers means अंगूलिया fingers means अंगूलिया अंगूलियों को क्या कहते हैं? Fingers फिर है थम्ब T, H, U, M, B Thumb Thumb means अंगूठा Thumb means अंगूठा T, H, U, M, B Thumb Thumb means अंगूठा फिर P, A, L, M Palm Palm means हथेली Palm means हथेली हथेली को क्या कहते हैं? Palm P, A, L, M Palm फिर है रिस्ट W, R, I, S, T Wrist means कलाई Wrist means कलाई W, R, I, S, T Wrist, wrist means कलाई फिर हैं नेल्स N, A, I, L, S Nails Nails means नखुण Nails means नखुण नखुण को क्या कहते हैं? N, A, I, L, S Nails ठीक है? स्केट देखो W, A, I, S, T Wist Wist means जांगे Wist means जांग L, E, G Leg Leg means पाँ पर Leg means पर फिर P, H I, G, H थाई थाई किसको कहते हैं? थाई किसको कहते हैं? थाई भी जांग को कहते हैं फिर हैं K, A, N, W, E F-O-O-T, foot, foot means Punjab, foot means Punjab, F-O-O-T, foot means Punjab, T-O-E, toe, toe means भी अंगुठा, लेकिन पाउं का अंगुठा होता है, उसको बोलते है, toe, पाउं के अंगुठे को क्या बोलते है? T-O-E, toe, और हाथ के अंगुठे को क्या बोलते है? T-H-U-M-B, ये हाथ का अंगुठा होता है, और T-O-E, toe means अंगुठा, पाउं का अंगुठा, वापिस देखो अब इदर एक बार वापिस बोल के बता रही हो आप लोगों को, और ध्यान से सुनियेगा, H-A-N-D, hand, hand means heart, F-I-N-G-E-R-S, fingers, fingers means अंगुलिया, T-H-U-M-B, thumb, thumb means अंगुठा, P-A-L-M, palm, palm means हथेली, ये, P-A-L-M, palm, palm means हथेली, W-R-I-S-T, wrist, wrist means कलाई, गड़ी पैंत्यों न हो, W-R-I-S-T, wrist, wrist means कलाई, N-A-I-L-S, nails, nails means नखुन, फिर W-A-I-S-T, wrist means जांग, L-E-G, leg, leg, leg means पैर, T-H-I-G-H, thigh, thigh means जांग, ये, K-N-E-E, knee, knee means गुठना, F-O-O-T, foot, foot means पन्जा, T-O-E, toe, toe means अंगुठा, अब आप इसको टू टैंग्स लिखेंगे कॉपीज में, neatly, suffice से, और इन spellings को learn करेंगे, इनके meanings के साथ में, ठीके, आप इस वीडियो को देख करके like कीजिए, इस चैनल को subscribe कीजिए, ये like करना न भूले, और न ही इस चैनल को subscribe करना भूले, thank you,